Hello student, welcome to Parishram classes. पिछले क्लास में हमने किया था क्वेश्चन नंबर 6 तक, आज करते हैं हम क्वेश्चन नंबर 7 स्टार्ट। तो क्वेश्चन नंबर 7 में क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 7 में कह रहा है if cot theta is equal to 7/8, तो हमें सोल्व करना है कि 1 plus sine theta 1 minus sine theta upon 1 plus cos theta into 1 minus cos theta. हमें ये वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, क्वेश्चन नंबर 7 में कोट थीटा की हमें वैल्यू गिवन है कि जो कोट थीटा हमारे पास ये है 7/8। हमने इससे पहले क्लासेस में किया था कि क्या होता है हमारे पास, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, सोना चांदी तोले। तो क्या होता था, sine perpendicular upon hypo, sine base upon hypo, cos and perpendicular base upon क्या होता है हमारे पास 10। तो 10 कोट क्या होता है, 10 का अपोजिट। It means ये क्या होगा हमारे पास बेस और ये क्या होगा हमारे पास परपेंडिकुलर बेटा। तो यहां से हम सबसे पहले क्या निकालते हैं बेटा, यहां से हम सबसे पहले इसकी वैल्यू को फाइंड आउट करते हैं बेटा। तो ये हो गया हमारे पास A B C, base हमने मान लिया बेटा इसको 7, ये परपेंडिकुलर मान लिया हमने 8। तो बेटा अब हमें क्या निकालना है, सबसे पहले हमें फाइंड आउट करना है AC की वैल्यू। तो AC की वैल्यू क्या होगी, AC का स्क्वायर is equal to क्या होगा, 8 का स्क्वायर प्लस 7 का स्क्वायर। It means 64 plus 49 और इसके ऊपर क्या आ जाएगा अंडर रूट। तो AC की वैल्यू हमारे पास क्या आएगी, रूट 113। हमारे पास AC की वैल्यू आ गई, it means हमारे पास ये वैल्यू आ गई 113। ओके, now अब हमें क्या करना है, हमें वैल्यू निकालनी है किसकी, 1 plus sine theta 1 minus sine theta. तो हमें यहाँ पे वैल्यू फाइंड आउट करनी है 1 plus sine theta 1 minus sine theta, sorry 1 plus sine theta 1 minus sine theta upon 1 upon minus cos theta 1 plus cos theta. यहाँ पे हम क्या करेंगे, वैल्यू को पुट करेंगे। तो क्या हमारे पास क्या आएगा, 1 प्लस साइन थीटा हमारे पास क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपो। तो हमारे पास परपेंडिकुलर क्या है 8, तो क्या आएगा 8 अपॉन, ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास 1 माइनस, हमारे पास अब क्या करना हमें 1 माइनस कोस, तो कोस क्या होता है बेस अपॉन हाइपो। तो ये क्या हो जाएगा 1 minus 7 upon under root 113 1 plus 7 upon under root 113। Okay, यहां तक हमारे पास क्या आ गया, हमारे पास यहां से वैल्यू आ गई हमारे पास। अब क्या करते हैं हम इसको सोल्व करते हैं बेटा। तो यहां पे हमारे पास क्या बनती है, एक आइडेंटिटी बनती है a plus b a minus b। क्या होता है हमारे पास, a plus b A plus b into a minus b किसके होते हैं, a square minus b square के क्या होते हैं वो हमारे पास वैल्यू होते हैं, इक्वल होते हैं। तो अब क्या आ जाएगा हमारे पास 1 प्लस 8 अपॉन ये और 1 minus 8 upon under root 113 divided by 1 plus 7 upon under root 1 minus 7 upon under root 113। Okay, अब यहाँ पे हम वैल्यू निकाल कर देते हैं, क्या होगा 1 का square minus 8 upon under root 113 का स्क्वायर डिवाइडेड बाय 1 का स्क्वायर माइनस 7 अपॉन 11 का स्क्वायर। ओके, now value क्या आएगी हमारे पास, हमारे पास वैल्यू आएगी 1 minus 64 upon 113 divided by 1 minus 49 upon 113। अब सोल्व करेंगे इसको, हम सोल्व करेंगे तो क्या आएगा हमारे पास, आएगा हमारे पास इसका एलसीएम लिया 113 माइनस कितना आएगा 113 minus 64 divided by 113 minus 49 divided by 113। अब यहां से क्या करेंगे, रेशनलाइज, ये हमारे पास ये कैंसिल आउट हो जाएगा, कितना आएगा हमारे पास 49 डिवाइडेड बाय 64। ये हमारे पास क्या आएगा इसका आंसर। तो हमारे पास पहले चीज क्या थी, हमने सबसे पहले हमने यहाँ पे क्या किया, सबसे पहले हमें जो गिवन था वो कोट थीटा के हमारे पास वैल्यू गिवन थी 7/8। यहाँ से कोट थीटा क्या होता है, base upon perpendicular, base upon perpendicular. फिर हमने एक right triangle को ड्रॉ किया, राइट ट्रायंगल को ड्रॉ करने के बाद हमने 8 को क्या माना, 8 को हमने इसको मान लिया, बेस हमारा क्या हो गया 7 और परपेंडिकुलर क्या हो गया हमारे पास 8। यहाँ से हमने क्या 1 minus sine theta, 1 plus sine theta, 1 minus cos theta and 1 plus sine 1 plus cos theta के हमने वैल्यू को फाइंड कर लिया। Then उसके बाद हमने a plus b a minus b क्या होता है, हमारे पास एक आइडेंटिटी होती है जिसको हमने सोल्व किया, क्या है हमारे पास a square minus b square. यहाँ पे हमने वैल्यू को फिट किया और इसका आंसर हमने फाइंड आउट कर लिया बेटा। अभी इसका जो एक अल्टरनेट मेथड होता है बेटा वो और देखो क्या होता है इसका अल्टरनेट मेथड। इसका एक अल्टरनेट मेथड हमारे पास क्या होता है, इसका एक अल्टरनेट मेथड होता है, यहाँ पे हमें सिंपल गिवन है 1 plus sine theta 1 minus sine theta divided by 1 plus cos theta 1 minus cos theta. क्या होता है? A plus b a minus b, क्या होता है हमारे पास? A square minus b square divided by a plus b a minus b, क्या होता है? A square minus b square. 1 minus sine square theta किसके इक्वल होता है? 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा किसके इक्वल होता है? कोस स्क्वायर थीटा के equal. And 1 minus cos square theta किसके इक्वल होता है हमारे पास? वो होता है हमारे पास साइन स्क्वायर थीटा के इक्वल। क्या किया हमने, ये हमारे पास वैल्यू आ गई cos square theta divided by sine square theta, ये क्या हो जाएगा हमारे पास? Cot square theta. अब कोट की वैल्यू हमारे पास क्या थी यहाँ पे? कोट थीटा हमारे पास है बेटा 7/8, तो हमें वैल्यू किसकी निकालनी है? कोट स्क्वायर थीटा की। क्या आ जाएगा? 7/8 का होल स्क्वायर, क्या आएगा? 49/64। ये हमारे पास इसका आंसर आएगा। और सेम यही हमें किसका आंसर फाइंड आउट करना था? सेकंड पार्ट का। सेकंड पार्ट में हमें क्या कर रहा था? सेकंड पार्ट में हमें बोल रहा था कि cot theta is equal to 7/8 है। ओके, हमें वैल्यू किसकी निकालनी है? हमें वैल्यू निकालनी है कोट स्क्वायर थीटा की। तो कोट स्क्वायर थीटा हमारे पास क्या आ जाएगा? कोट स्क्वायर थीटा आएगा, जब हमने इसका स्क्वायर किया तो हम क्या करेंगे, इसका भी स्क्वायर करेंगे, कितना आएगा? 49/64। तो हमारे पास ये इसका आंसर आ गया। नेक्स्ट हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, इससे पहले क्वेश्चन नंबर 8। अब क्वेश्चन नंबर 8 में क्या कह रहा है हमें? क्वेश्चन नंबर 8 में कह रहा है कि if 3 cot A is equal to 4, check whether 1 minus tan square A upon में 1 plus tan square A is equal to cos square A minus sin square A और नो। हमें बताना है कि जो 1 माइनस tan square A है अपॉन में 1 प्लस tan square A equal होता है cos square A minus sin square A के इक्वल होता है या नहीं होता है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम वैल्यू को फाइंड आउट करेंगे। हमें एक राइट ट्रायंगल बनाएंगे, ये हमने राइट ट्रायंगल एक बना ली यहाँ पे। तो हमारे पास क्या आएगा, 3 cot A is equal to 4, it means cot A की वैल्यू क्या आएगी 4/3। ये हमारे पास क्या होगा, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, सोना चांदी तोले। It means हमारे पास ये क्या होगा, बेस होगा, और ये क्या होगा हमारे पास, परपेंडिकुलर होगा बेटा। अब बेटा यहां से हमने क्या नाम दे दिया, A B C. अब बेटा कोट ए का मतलब ये वाला हमारा जो पार्ट होगा ये क्या होगा हमारे पास, बेस। तो it means इसकी वैल्यू कितनी आएगी 4, और बेटा ये कितनी आएगी इसका 3। अब हमें क्या निकालना है, AC की वैल्यू को फाइंड करना है। तो AC की वैल्यू क्या आएगी हमारे पास, 4 का स्क्वायर प्लस 3 का स्क्वायर, कितना आएगा 16 प्लस 9 अंडर रूट, it means कितना आएगा हमारे पास 25।
plus minus 5। लेकिन यहाँ पे जब बात ट्रायंगल की कर रहे हैं तो कभी भी हम नेगेटिव साइड नहीं ले सकते, तो हम क्या करेंगे, सो that हम नेगेटिव जो साइन है उसको नेग्लेक्ट कर देंगे और हमारे पास वैल्यू कितनी आएगी 5। तो हमारे पास यहाँ पे कितनी आ गई, इसकी वैल्यू 5 आ गई। यहाँ तक क्लियर। नेक्स्ट अब हम करते हैं इसकी वैल्यू को पुट करते हैं बेटा, ठीक है। वैल्यू को पुट करेंगे तो क्या आएगा हमारे पास 1 minus tan square A upon 1 plus tan square A equal prove करना हमें cos square A minus sine square A के, कि ये इसके इक्वल है या नहीं है। First of all 1 minus tan square A, tan square क्या होता है इसका अपोजिट, तो क्या हो जाएगा 3/4 का whole square upon 1 plus 3/4 का whole square equal cos square A, cos square A it means cos square A हमारे पास क्या होगा, कोस स्क्वायर होगा हमारे पास बेस अपॉन हाइपो, तो क्या हो जाएगा 4/5 का whole square, sine square A perpendicular upon, तो 3/5 का होल स्क्वायर। ओके, now यहां से सोल्व करते हैं 1 माइनस 9/16 और यहां पे आएगा 1 plus 9/16, it means 16/25 minus 9/25। Okay, now यहाँ पे हम एलसीएम लेके सोल्व आउट करते हैं। हमारे पास क्या आएगा, यहाँ से हमारे पास एलसीएम आएगा 16, 16 के बाद हमारे पास आएगा 16 minus 9 divided by 16 plus 9 divided by 16, और यहाँ पे हमारे पास वैल्यू क्या आएगी 16/25 माइनस 9/25। अब यहाँ से इसको सोल्व करते हैं, 16 टू 16 कैंसिल आउट, ये भी यहाँ पे क्या आएगा 7/25, और यहाँ से हम लेंगे तो क्या आएगा 7/25। तो हमें यही बताना था कि ये इसके इक्वल है या ये इसके इक्वल नहीं है। तो यहाँ से क्या आता है कि ये इसके इक्वल है, तो हमारे पास क्या आएगा कि yes these are equal. Okay, now अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे सिलेक्ट करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमें कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है हमें if triangle ABC right angle at B, if tan A 1 upon under root 3, find the value of sin A cos C plus cos A sin C। Second part में cos A into cos C minus sin A into sin C। तो अब हम स्टार्ट करते हैं।
Question number 9, question number 9 में क्या कह रहा है, फर्स्ट ऑफ ऑल एक राइट ट्रायंगल है हमारे पास ABC, ये भी हमारे पास ना एक राइट ट्रायंगल है कोई भी, क्या है ABC, तो ABC ये हमारे पास कोई भी एक राइट ट्रायंगल है। राइट ट्रायंगल में कह रहा है कि राइट ट्रायंगल एट बी, ये राइट ट्रायंगल एट बी है, तो कह रहा है tan A, यहाँ पे कह रहा है कि जो tan A है हमारे पास वो कह रहा है कि वो है 1/√3। तो पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, सोना चांदी तोले। It means tan A कह रहा है कि ये हमारे पास क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा, और ये हमारे पास क्या होगा, बेस। तो tan A का मतलब ये हमारे पास होगा बेस, तो ये होगा √3 और ये क्या होगा हमारे पास 1। ओके, now हम वैल्यू फाइंड आउट करेंगे AC की, तो AC के वैल्यू फाइंड आउट करें तो अंडर रूट 3 का स्क्वायर प्लस 1 का स्क्वायर कितना आएगा, 3 प्लस 1, it means √4। तो क्या आएगा हमारे प्लस प्लस माइनस 2। लेकिन अभी मैंने आपको बताया था कि कभी भी ट्रायंगल की साइड नेगेटिव नहीं हो सकती, सो that हमारे पास नेगेटिव साइन को क्या कर देंगे, नेग्लेक्ट, तो हमारे पास वैल्यू क्या आएगी इसकी 2, तो हमारे पास ये आगे वैल्यू हमारे पास 2। नाउ बेटा अब इसकी हमने वैल्यू फाइंड आउट करते हैं, sine A cos C plus cos A sine C। हमें पहले ये वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो ये वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो sine A it means perpendicular upon hypo, तो साइन ए परपेंडिकुलर कितना होगा 1/2 into cos C, cos C में बेस क्या होगा हमारे पास ये हाइपो ये plus cos A, cos A में क्या हो जाएगा √3/2 into sine C, sine C में क्या होगा 1/2 sine C, sorry बेटा sine C perpendicular √3/2 क्या हो जाएगा हमारे पास 1/4 प्लस √3 इंटू √3 3/4। वैल्यू निकालेंगे कितनी आएगी 4/4, it means value कितनी आएगी हमारे पास यहाँ पे 1। तो इसका आंसर क्या आएगा हमारे पास 1 बेटा। नाउ बेटा अब इसका जो सेकंड पार्ट है, क्या किया हमने पहले इस क्वेश्चन में, सबसे पहले हमें गिवन था कि tan A की हमारे पास ये वैल्यू थी, ठीक है 1/√3, तो इसका मतलब था कि परपेंडिकुलर कितना है 1 है हमारे पास और बेस कितना है 1। फिर हमने क्या किया इसके बाय यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम हमने क्या इसकी वैल्यू को फाइंड आउट कर लिया, हमने AC के वैल्यू को फाइंड आउट किया, हमारे पास वैल्यू कितनी आई 2। नाउ बेटा जब हमने फिर क्या किया वैल्यू को पुट किया sine A cos C plus cos A sine C। जब हमारे पास वैल्यू आती है साइन ए, साइन ए हमारे पास क्या होता है, साइन ए होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपो, तो क्या हो गया 1/2। फिर हमने कोस सी, कोस सी में क्या आया बेस अपॉन हाइपो, तो 1/2 प्लस कोस ए कोस ए में हमारे पास वैल्यू है √3/2 एंड साइन सी √3/2। तो मल्टीप्लाई क्या क्या है 1/4 प्लस 3/4, it means 4/4 equal to 1। तो हमारे पास ये वैल्यू इसकी आ गई, कितनी आई हमारे पास वैल्यू 1। तो हमारे जो फर्स्ट पार्ट, इसका जो फर्स्ट पार्ट है उसका आंसर क्या आएगा हमारे पास 1 बेटा। नाउ बेटा इसका हम करते हैं।